आज हम बनाएंगे rasmalai सॉफ्ट और स्पंजी इजी मेथड से। घर पर भी हम इजी मेथड से rasmalai बना सकते हैं। दो लीटर दूध लेंगे और उसे उबाल लेंगे। दूध उबल गया है, अब गैस को बंद कर देंगे। एक मिनट ठंडा कर लेंगे दूध। फिर इसमें एक चम्मच विनेगर डालेंगे, फिर विनेगर डालेंगे और इसे चलाकर देख लेंगे। अगर ये फट गया तो ठीक है, लेकिन अभी दूध नहीं फटा है। फिर विनेगर डालेंगे, फिर चला के हम देख रहे हैं, नहीं अभी दूध नहीं फटा है। अब दूध फट गया लेकिन पूरी तरह से नहीं फटा है। एक चम्मच और विनेगर डालेंगे। अब दूध एकदम अच्छी तरह से फट गया है। पानी और छेना अलग हो गया है। अब एक कॉटन कपड़ा लेंगे और इसे छान लेंगे। अब इसमें ठंडा पानी डालेंगे और इसे अच्छी तरह से धो लेंगे। धोने से पनीर सॉफ्ट होगा, इससे रसगुल्ले भी सॉफ्ट होंगे। विनेगर का महक भी निकल जाएगा। और इसे अब इसे अच्छी तरह से गार लेंगे। इतना गारेंगे कि इससे दूध ना निकले। दूध निकलने से पहले बंद कर देना है। अगर दूध निकलने लगे तो समझिए कि हो गया। अब इसे प्लेट में निकाल लेंगे। अब इधर हम rasmalai के लिए दूध तैयार कर रहे हैं और एक लीटर दूध लिए हैं और इसे फिफ्टी परसेंट सुखा लेना है। चलाते हुए सुखाएं जिससे इसे मलाई ना जमे। बादाम लेंगे, काजू लेंगे और इसे कूट लेंगे। काजू बादाम को डाल देंगे उसी उबल दूध में। छोटी इलायची पाउडर वन फोर्थ चम्मच, चीनी चार पाँच चम्मच, बस करो। छेना को अच्छी तरह से मसल मसल के सॉफ्ट करना है। इसे चार से पाँच मिनट सॉफ्ट कर लें। जिस तरह से हम कर रहे हैं उसी तरह से करें, एकदम आपका परफेक्ट rasmalai बनेगा। अब इसके बराबर बराबर टुकड़े तोड़ लें, एक साइज में तोड़ लें। एक लीटर पानी और सवा सौ ग्राम चीनी। अब इसे अच्छी तरह से घोल लेंगे, एक उबाल आने देंगे। इसे ढककर एक उबाल आने दें। अब इधर हम छेना का बॉल बना लेंगे। अब बॉल को थोड़ा सा प्रेस करना है। अब पानी उबल गया है, इसमें एक एक करके डालना है। एक एक पर करके सारे डाल देंगे। इसे ढक करके बीस मिनट पकाना। बीच में चेक किए तो देखिए कितना फुला फुला और बड़ा बड़ा रसगुल्ला दिख रहा है। अब देखिए बीस मिनट हो गया है। अब गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। एक एक का रस निचोड़ करके rasmalai वाले दूध में डुबो दें। अब इसे दो घंटे बाद सर्व करें।